आज का टोपिक है Algae in Global Warming and Carbon Capture by Algae Content है इसमें देख लेते हैं Introduction, Global Warming, Micro Algae Biofuel System, Carbon Capture by Photosynthesis, Carbon Sequestration by Algae, Algae Blooms, Effect of Global Warming, Main Function of Algae Prevention इसमें इंट्रवडेक्ट्षन में हम देखते हैं microalgae से कायूज biomass production एवं carbon capture के लिए उप्युक्ट होता है microalgae से 100% biomass production किया जाता है इसमें photosynthesis की process होती है जिसके through CO2 को capture किया जाता है जो global warming को कम करने में help करती है photosynthesis की process द्वारा एलगी ओयल का प्रोडक्टन करते हैं जिससे ग्लोबल वार्मिंग को कम करने में मदद मिलती है गमस्तियर बुल्डिंग होप अपार्टमेंट टैंक में एलगी को काट कर रखा जाता है इन और मैंटन को कंट्रोल करके इसके बाद हम देखते हैं ग्लोबल वार्मिंग कुछ गैसों के कारण विश्व के तापमान में लगातार ब्रिधी हो रही है जो एक गंभेर समस्या है इसे कम करने के लिए एलगी का यूस किया जाता है ग्लोबल वार्मिंग के कारण अर्थ का टेंपरेचर लगातार बढ़ता जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग के लिए निमलिखित गैसे जिम्मेदार हैं जैसे कारबन ड़ी अक्साइड, मेथवायन, नाइट्रस अक्साइड, फ्लोरिनेटेड गैसेस, कारबन ड़ी अक्साइ जो ग्लोबल वर्मिंग को कम करने में हेल्प करते हैं। पूरे विश्व में 50 प्रतिसत होटो सिंथेसिस एल्गी के द्वारा होता है। जिसमें CO2 की मात्रा में काफी कमी होती है। माइक्रो एल्गी बायो फ्यूल सिस्टम बायो फ्यूल का प्रोडक्शन एल्गी के द्वारा किया जाता है। इसे बायो फ्यूल के प्रोडक्शन में एल्गी को ग्रेटर माना जाता है। माइक्रो एल्गी से बायो फ्यूल का प्रोडक्शन अधिक से अधिक हो रहा है। एल्गी कार्वन को कैप्चर करते हैं एवं बायो मास का प्रोडक्शन करते हैं। कार्वन कैप्चर के द्वारा इनॉर्मेंट को कंट्रोल किया जाता है जिससे इसमें बाय कार्वोनेट आयन जो लैंड में present होते हैं इन्हें यूज करके एलगी बारो मास का production करती है इसमें inorment control के लिए carbon को capture किया जाता है एलगी carbon capture तब करता है जब लैंड में by carbonate iron present होती है एलगी के द्वारा hydrogen gas produce किया जाता है एल्गी के द्वारा प्राप्त हाइड्रोजन गेस जो इको फ्रेंडर्ली वाइफ्यूल होते हैं जिनके यूज से CO2 की कम मात्रा इन्वर्मेंट में निकलती है जो CO2 की मात्रा को कम करने में मदद करती है इसे लोबल वर्मिंग कम होता है एल्गी द्वारा इधेनॉल का भी बायो फ्यूल का प्रोडक्शन किया जाता है ओल एवं बायो मास्ट का एल्गी पॉंड में रेंज 20,000 से 60,500 लीटर्स पर इयर होता है कार्बन कैप्चर बाय फोटो सिंथेसिस की प्रोसेस द्वारा होता है इसमें फोटो सिंथेसिस की प्रोसेस के लिए बाय कार्बोनेट आइन की आवशक्ता होती है जो CO2 गैस का नौन गैसियस फॉर्म होता है फोटो सिंथेसिस की क्रिया के माध्यम से अधिक से अधिक कार्बन कैप्चर किया जा सकता है कार्बन कैप्चर बाय एल्गी algae से carbon capture करने की process algae physiology, pond chemistry and temperature के आधार पर different types से किया जाता है carbon capture की process dark में संभव नहीं है इसे day में ही किया जाता है algae carbon का capture कर अधिक से अधिक biomass का production करते है carbon sequestration by algae carbon के capture के लिए बहुत से element जैसे iron आधी को develop किया गया है जिससे carbon को capture कर global warming को कम करने की कोसिस की जार ही है कुछ harmful algae है जो global warming को बढ़ाने में मदद करते हैं तक था जो useful algae है वो global warming को कम करने में help करते हैं algae blooms algae blooms harmful algae को algae blooms कहलाते हैं जो marine and fresh water system है algae blooms ecology में algae blooms thick and toxic होते हैं या sunlight को absorb करते हैं और अधिक से अधिक algae blooms को promote करते हैं जो algae blooms को promote करते हैं जो global warming को बढ़ाती है इफेक्ट ओफ ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल वार्मिंग के कारण कारण कारबन डाई आकसाइड का लेवल लगातार बढ़ता जा रहा है जिससे rainfall में भी changes हुए हैं इनमें sea level में वृध्धी हुई है तथा climate change होता जा रहा हैं ग्लोबल वार्मिंग के कारण अने skin disease फोटो सिंथेटिक ओर्गेनिजम का एक बड़ा ग्रूप है यह सनलाइट को food एवं energy में convert करने के योग गिरक्ता है एल्गी अदर अदर ओर्गेनिजम की अफेक्छा oxygen का major source होता है यहां एल्गी सनलाइट को absorb कर फोटो सिंथेसिस करते हैं और O2 को release करते हैं जो atom sphere में oxygen की मात्रा को बढ़ाने में help करते हैं तथा यहां carbon को capture CO2 को capture करते हैं जिससे global warming को कम करने में help होती है Prevention, एल्गी कल्चर के थूँ एल्गी के production को बढ़ा कर CO2 की मात्रा को कम करने के लिए एक method use में ली जाती है फोटो बायो रियक्टर कहते हैं जब gas water में mixed होती है तो इसी tube में inject करा कर क्रीत्रिम तरीकी से एल्गी में absorb कराया जाता है जिसे फोटो सिंथेसिस हो सकी कर दो